Bharat के अंदर number one telecom company Reliance Jio अभी ग्लोबली उनको काफ़ी ज़्यादा सराहा जा रहा है, क्योंकि रिसेंटली Reliance Jio company को telecom company of the year यहाँ पर घोषणा किया गया है। एशियन telecom अवार्ड्स दो हज़ार चौबीस जो है वो यहाँ पर Reliance Jio company को मिल चुका है। तो ये जो अवार्ड है ये दो हज़ार सोलह साल के अंदर ही मिल रहा था, लेकिन दो हज़ार चौबीस साल के अंदर Reliance Jio को क्यों मिला, Reliance Jio ने ऐसा क्या कुछ कर देखा है जिसकी वजह से telecom company of the year का अवार्ड जो है वो Reliance Jio company को यहाँ पर मिला है। इसके बारे में पूरा डिटेल्स यहाँ पर बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, अगर मैं फाइव जी लॉन्च होने की पहले की सिनेरियो की बात करता हूँ, फॉर एग्जांपल सितंबर दो हज़ार बाईस की अगर मैं बात करता हूँ, तो तब के टाइम के अंदर भारत के अंदर जो ग्लोबल इंटरनेट रैंकिंग था, मतलब इंटरनेट स्पीड के ऊपर जो रैंकिंग था, वो एक सौ नब्बे देशों के अंदर एक सौ अट्ठासी के अंदर आते थे। लेकिन जनवरी दो हज़ार चौबीस तक इतना बढ़िया तरीके से फाइव जी सर्विस भारत के अंदर लॉन्च हो गया, जिसकी वजह से एक सौ अठासी पोजीशन से कम होकर भारत का पोजीशन ग्लोबली अठारह के अंदर आ गया, मतलब टॉप बीस देश के अंदर भारत आ चुका है। और ये हो पाया है भारत के अंदर दो telecom कंपनी के लिए, एक है Reliance Jio और एक है एयरटेल। लेकिन एयरटेल को छोड़कर Reliance Jio कंपनी को अवार्ड देने का सबसे बड़ा कारण है Reliance Jio कंपनी दुनिया के अंदर सबसे तेजी से अपने stand alone architecture five G को यहाँ पर लॉन्च किया है। देखिए, एयरटेल कंपनी जो अपने फाइव जी सर्विसेज को यहाँ पर लॉन्च किया है वो मेनली एन एस ए यानी नॉन स्टैंड अलोन के साथ गया है, जहाँ पर जो कोर नेटवर्क रहते हैं वो फोर जी नेटवर्क रहते हैं, लेकिन जो सर्विस यहाँ पर लोगों को मिलते हैं वो फाइव जी सर्विस मिलते हैं। लेकिन Reliance Jio का जो कोर नेटवर्क है वो भी फाइव जी नेटवर्क है और जो सर्विस यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है वो भी फाइव जी सर्विस है। यानी जो mainly five G standalone architecture है वो सबसे तेजी से दुनिया के अंदर यहाँ पर लॉन्च किया और आज के डेट के अंदर ऑलमोस्ट सौ मिलियन ऐसे ग्राहक है Reliance Jio कंपनी के अंदर जिनको mainly five G service Reliance Jio पूरे भारत के अंदर यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इतने तेजी से Reliance Jio कंपनी अपने फाइव जी सर्विसेज को लॉन्च किया, डिप्लॉय किया पूरे दुनिया के अंदर, जिस कारण से telecom company of the year का जो अवार्ड है दो हज़ार चौबीस साल के लिए वो मेनली यहाँ पर Reliance Jio को मिल चुका है। दोस्तों, ये जो पर्टिकुलर इवेंट है ये mainly Marina Bay Sands Expo Convention Centre Singapore के अंदर ऑर्गेनाइज किया गया था, जहां पर Reliance Jio कंपनी का जो सौ मिलियन फाइव जी कस्टमर्स का मार्क है उसे टच करने के बाद ही ये पर्टिकुलर अवार्ड को यहाँ पर दिया गया है। दोस्तों, आज के डेट के अंदर Reliance Jio company simply four G और फाइव जी सर्विस ही भारत के अंदर प्रोवाइड करते हैं, लेकिन इसे छोड़कर भी अपने भारत को पूरे तरीके से टू जी मुक्त बनाने के लिए रिसेंटली jio भारत सेगमेंट को लॉन्च किया है, जहां पर सिर्फ हजार रुपए के अंदर आपको four G feature phone provide किया जा रहा है, जहां पर भारत के अंदर जो टू जी सर्विस है उसे कंप्लीटली शट डाउन करने की कोशिश Reliance Jio कंपनी की तरफ से यहां पर किया जा रहा है। और ये जो पर्टिकुलर इनिशिएटिव है ये पूरे देश के लिए काफी बढ़िया है, क्योंकि देखिए टू जी सर्विस जो है वो एक टाइम के अंदर काफी बढ़िया था, लेकिन आज के डेट के अंदर जिस तरीके से टेक्नोलॉजी यहाँ पर इवॉल्व कर रहा है उसके साथ अगर उस गति को यहाँ पर बरकरार रखना है तो डेफिनेटली लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के एडप्टेशन जो यहाँ पर करना पड़ेगा।
भारत के अंदर अभी तक Airtel, Vodafone Idea, B S N L जैसे कंपनी अपने टू जी सर्विसेज को चला रहे हैं, लेकिन बार बार गवर्नमेंट को ये रिक्वेस्ट किया गया कि टू जी सर्विस भारत के अंदर बंद कर देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी दिन हो गया two G service nineteen ninety five से अभी दो हज़ार चौबीस साल चल रहा है, ऑलमोस्ट तीस साल होने चला जो टू जी सर्विस भारत के अंदर चल रहा है, लेकिन सारे लोगों को मिनिमम फोर जी सर्विस पे आना चाहिए, ऐसा कहना है Reliance Jio का। जिस कारण से Reliance Jio company कोशिश कर रही है कि अपने भारत सेगमेंट का फोन लॉन्च करे और रिसेंटली क्वालकॉम के साथ पार्टनरशिप करके Reliance Jio company की तरफ से एक अफोर्डेबल फाइव जी स्मार्टफोन भी यहाँ पर लॉन्च किया जाएगा आठ हज़ार रुपये से भी नीचे। तो इसका प्लानिंग भी Reliance Jio यहाँ पर चला रहा है, यानी लोगों को हाई स्पीड नेटवर्क प्रोवाइड करने के साथ साथ एक अच्छे खासे कम दाम के अंदर डिवाइस भी यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं Reliance Jio, ताकि लोग टेक्नोलॉजी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा रिलायबल यहाँ पर हो जाए और हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो डिजिटल इंडिया का जो सपना है उसे साकार करने की कोशिश करे। आपको क्या लगते हैं Reliance Jio क्या सच में ये अवार्ड पाने के हकदार था? आपका ओपिनियन आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके बता सकते हैं। यही सारे अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में लाइक उनको दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।